हलो दोस्तों, हिमाचल परदेश एक पहाडी राज्यो है। पहाडी राज्यो होने के कारण इसकी चोटियां सदय भी बरब से ढकी रहती है। इन्ही चोटियों की आ शवकल में बहुत सारी जीलें पाई जाती है, जो हिमाचल प्रदेश की ब्यूटी को और भी ज़्यादा ग्लोडिफाई करती है आज हम HP की एक डिश्टिक्ट चमबा की जीलों के बारे में विस्तार में जानेंगे जो की चमबा की बहुत ज़्यादा इंपोर्टेट जीले हैं इन जीलों से कोशन आने के चांसे बहुत ज़्यादा रहते हैं सबसे पहले अगर जील की हम बात करें तो गड़ासरू जील के बारे में हम विस्तार से जानेंगे गड़ासरू जील जो रहा तैसीर में लोकेटेड है जो 30 से 24 किलोमेटर आगे पाई जाती है अगर हम गड़ासरू जील के एटिटूड की बात करें तो इसका एटिटूड है 3503 मेटर इस जील की अगर सरकंफिरेंस की बात करें तो इसका सरकंफिरेंस नेरली 1 किलोमेटर में खास बात ये है कि इसके बैंक पर माता काली का टेंपल बिल्ट किया हुआ है ये इस जील की important points है आप इन्हें note कर लें दूसरी important जील है चमबा की लामा लेक लामा लेक की अगर हम location की बात करें तो लामा लेक दौलाधार रेंज के बर्मौर रीजन में मिलती है आप से question पोच सकते हैं की लामा लेक कहां situated है तो simple answer है बर्मौर दूसरा important point है की जो लामा लेक group of seven lakes का है और इन साथ जीलो में सबसे बड़ी जील लामा है अब हम इसके attitude की बात करें तो इसका altitude है 3,962 मेटर का कई बार आपके exam में इसकी लामा लेक की altitude या elevation के बारे में भी question आ सकता है तो आप इसे याद रख सकते हैं थर्ड important जो चंबा की लेक है वो है मनी महेश लेक यह important लेक है इसके बारे में अब हम आगे देखते हैं मनी महेश लेक को हम डर लेक के नाम से भी जानते हैं जैसे आप इस picture में देख सकते हैं कि कितना beautiful view है यह मनी महेश लेक का view है मनी महेश लेक को हम डर लेक के नाम से भी जानते हैं मनी महेशले का एल्टिट्यूट 4080 मिटर का है अगर इसकी सिचुएशन की बात कर रहे हैं तो मनी महेशले की पीर पंजाल रेंज की केलाश पीक की फुट हिल में मिलती है जो की वर्मौर सब्डिवीजन में लोकेटिड है केलाश पीक हिंदु धर्म के लिए बहुत ही रेलीजियस सिगनिफिकेंस रखता है और इसी लिए इस लेक का भी रेलीजियस सिगनिफिकेंस बहुत जादा बढ़ जाता है इस लेक के बारे में ये मान्यता है कि मनी महिश लेक मातकाली की दवारा ब्लस्ट है और लौड शिवा इस लेक को प्रोटैक्ट करते हैं इसलिए इस लेक के बैंक्स पर हर साल अगस्त और सितंबर के मंत में एक फिर एक मिला लगता है अब हम चमबा की एक next important लेक के बारे में भी जानेंगे जो है महाकाली लेक नाम से ही जैसे इस लेक का पता लग जाता है कि ये लेक अगर इस लेक की location के बारे में पता किया जाए तो ये लेक चमबा की चुरह एरिया में situated है इस लेक की elevation में सी लेवल से 3657 मिटर की height पर है चमबा की जो remaining जीले हैं उसे हम अपने next part में देखेंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो प्लीज हमारे चैनल study funda 24-7 को share करें subscribe करें और इस वीडियो को जरूर जरूर लाइक करें थेंक यू